मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के लिए आखिर कौन बन गया है ट्रबल मेकर, किसके कारण नीतीश कुमार परेशान हैं? नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. बिहार शिक्षा विभाग काफी ज्यादा सुर्खियों में बना रहता है, खास करके जब से अपर मुख्य सचिव का पदभार KK Pathak ने संभाला है, तब से लगातार बिहार की जो शिक्षा व्यवस्था है वो काम के साथ-साथ आए दिन चर्चाओं में भी बनी रहती है। एक बार फिर से KK Pathak Nitish Kumar के सामने ट्रबल मेकर बन के खड़े हो गए हैं। आखिर क्या है पूरा माजरा, नीतीश कुमार को क्यों KK Pathak इतना ज्यादा परेशान कर रहे हैं, चलिए हम आपको बताते हैं। बिहार के प्रशासनिक महकमे का बहुचर्चित नाम है KK Pathak. आईएएस अधिकारी KK Pathak को सीएम नीतीश कुमार ने बेपटरी हुई शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने का जिम्मा दे रखा है। उन्हें शिक्षा विभाग का एसीएस बना दिया है। हालांकि केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर उन्हें जाने का एनओसी भी राज्य सरकार ने जारी कर दिया। तकरीबन साल भर पहले जून 2023 में नीतीश ने उन्हें यह दायित्व सौंपा था। माना जाता है कि नीतीश कुमार के जिस महकमे को ठीक करना होता है उसकी जिम्मेदारी KK Pathak को सौंप देते हैं। शराबबंदी कानून के फेल होने की जब शिकायतें नीतीश कुमार तक पहुंचने लगी तो उस महकमे की जिम्मेदारी KK Pathak को सौंप दी गई। उन्होंने कोशिश तो पूरी की, लेकिन सिस्टम ने ही उनका साथ नहीं दिया। पिछले साल भर से वे शिक्षा विभाग के एसीएस का दायित्व संभाल रहे हैं। शिक्षा विभाग का दायित्व संभालते ही उन्होंने पूरा सिस्टम को अपने ढंग से संचालित करना शुरू कर दिया। शिक्षकों के प्रति उनका रवैया हमेशा सख्त रहा। बीते दिन तत्कालीन शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर से पाठक का पंगा भी खूब चर्चा का विषय रहा। पाठक अपने कामों में मंत्री की दखलंदाजी नहीं चाहते। तनातनी इतनी बढ़ी कि मामला नीतीश कुमार तक पहुंच गया। नीतीश के पाठक की दलील को तरजीह दी शिक्षा मंत्री ने खफा होकर महीने भर दफ्तर से दूरी बना ली। शिक्षा विभाग के एसीएस का पदभार संभालते ही KK Pathak ने विभाग के तमाम अधिकारियों, कर्मचारियों को अनुशासन में रहने की सख्त हिदायत दी। उनके लिए ड्रेस कोड लागू किया। स्कूल से नदारत रहने वाले शिक्षकों का वेतन काटना भी शुरू कर दिया। KK Pathak के इन फरमानों से शिक्षा महकमे में हड़कंप मच गया। तब के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर को KK Pathak के फरमान नागवारा लगने लगे। उन्होंने टांग अड़ाने की कोशिश की, लेकिन दाव जो है वो उल्टा उन्हीं पे पड़ गया। KK Pathak केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर आवेदन तो दे दिए हैं, लेकिन जाते-जाते उनका एक फैसला बड़ी समस्या को जन्म दे गया है। KK Pathak ने 28 फरवरी को सभी विश्वविद्यालय के कुलपति, कुलसचिव और परीक्षा नियंत्रक की बैठक बुलाई। विश्वविद्यालयों के इतिहास में ये पहला मौका था कि राजभवन से इतर राज्य सरकार ने शिक्षा विभाग में बैठक बुलाई। शिक्षा विभाग की ओर से जारी पत्र में स्पष्ट कर दिया गया कि विश्वविद्यालयों के समय से परीक्षा कराने और नियमित सत्र संचालन की जवाबदेही राज्य सरकार की है। विश्वविद्यालय के परीक्षा कैलेंडर बनाने में राज्य सरकार सक्षम है।
चूंकि ये छात्र हित से जुड़ा मामला है, इसकी बैठक जो है वो गैर हाजिर रहने वाले के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। अब दोबारा उन्होंने 9 मार्च को कुलपतियों की बैठक बुलाई है, जिसे लेकर विवाद होना भी अब लाजमी है। राजभवन ने KK Pathak के फैसले पर ऐतराज जताया। कुलपति, कुल सचिव और परीक्षा नियंत्रकों को राजभवन ने बैठक में जाने से मना कर दिया। बात तब बिगड़ गई जब शिक्षा विभाग की ओर से बैठक में नहीं पहुंचे लोगों के वेतन कटौती का आदेश KK Pathak की ओर से जारी कर दिया गया। इतना ही नहीं, उनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज कराई गई। बैंक खाते से निकासी पर रोक लगा दी गई। नतीजन विश्वविद्यालय के कर्मचारी अधिकारियों के वेतन और पेंशन का भुगतान भी लटक गया। वैसे बाद में राजभवन के बैंक खाते में ऑपरेटिव बनाने का आदेश दिया। पटना यूनिवर्सिटी को छोड़ बाकी जगहों पर खातों से निकासी ठप है। तो आप देख सकते हैं कि एक बार फिर से शिक्षा विभाग सुर्खियों में है और शिक्षा विभाग सुर्खियों में किन के कारण है ये बात बताने की जरूरत नहीं है आप सभी को। उनके जो मुख्य कारण है वो बिहार शिक्षा विभाग के एसीएस KK Pathak है। अब 9 मार्च को एक बार फिर से विश्वविद्यालय के कुलसचिव, कुलपतियों और परीक्षा नियंत्रकों की बैठक बुलाई गई है। अब देखना होगा कि इस बैठक को लेकर अब नया हंगामा क्या कुछ देखने को मिलता है। फिलहाल कल इस खबर में इतना ही।